Good morning to my all brilliant students, all research scholars, all faculty members uh, who are watching this channel. Uh, जैसा कि आपको पता है कि genetics के एक विशेष व्याख्यानमाला की श्रृंखला का आयोजन किया जा रहा है। इसी व्याख्यानमाला के तहत आज मैं मनुष्य में होने वाले आनुवंशिक disorders, genetic disorders पे मैं आपसे चर्चा करूंगा। Genetic disorders in human being. हाँ, जैसा कि आप जानते हो कि मनुष्य के अंदर 46 गुणसूत्र पाए जाते हैं, 46 chromosome, जिसमें 44 ऑटोसोम होते हैं और एक जोड़ी सेक्स chromosome होता है। लेकिन कई बार गैमीट फॉर्मेशन के समय नॉन डिसजंक्शन की प्रक्रिया संपादित होती है और इस नॉन डिसजंक्शन के कारण कई बार एबनॉर्मल प्रकार के गैमीट्स बनते हैं। कुछ गैमीट ऐसे बनते हैं जिनको एन माइनस वन प्रकार के होते हैं, यानी उनमें एक गुणसूत्र कम होता है। कई बार गैमीट ऐसे बनते हैं जिनकी कॉम्बिनेशन एन प्लस वन प्रकार की होती है, यानी उनमें एक chromosome ज़्यादा होता है। अब जिस तरह के एन माइनस वन और एन प्लस वन गैमेट्स का यदि फर्टिलाइजेशन होता है तो उससे बनने वाले मनुष्यों के अंदर chromosome की संख्या डिप्लॉयड नहीं होती है। कई बार 46 के बजाय 45 गुणसूत्र हो जाते हैं, कई बार 46 के बजाय 47 और 48 chromosomes हो जाते हैं। अभी ये संख्या में कमी और वृद्धि जो है ये कई गुणसूत्रों में भी हो सकती है और सेक्स chromosome में भी हो सकती है। किस नंबर के chromosome में कमी या वृद्धि हुई है उसी के अकॉर्डिंग इन syndromes का जो है वो नोमेनक्लेचर किया जाता है। तो आज की इस व्याख्यानमाला में genetic disorders in human beings इस पे मैं आपसे चर्चा करूंगा कि genetic disorders क्या है, genetic disorders कितने प्रकार के हैं। हाँ, मनुष्य में जैसे 46 chromosome है और इन 46 chromosome को 7 ग्रुप में डिवाइड किया गया है। हाँ, ये जो डिवीजन है सेंट्रोमेयर की पोजीशन की बेसिस पे, लंबाई की बेसिस पे। तो ह्यूमन के chromosome का ये जो क्लासिफिकेशन है ये दो साइंटिस्ट हैं, जे एच तीजियो और ए लेवान, इन्होंने ये क्लासिफाई किया है। और chromosome के ये 7 ग्रुप है, A group, B group, C group, D group, E group, F group और जी ग्रुप। ए ग्रुप में पहले तीन, 1 से 3 नंबर के जो chromosome है वो शामिल है। बी ग्रुप में 4 से 5, सी ग्रुप में 6 से 12 और एक्स chromosome, डी ग्रुप में 13 से 15, ई ग्रुप में 16 से 18, एफ ग्रुप में 19 से 20 और जी ग्रुप में 21 से 22 और वाई chromosome.
इसलिए अपने ह्यूमन में टोटल 22 जोड़ी तो काई chromosome है और एक जोड़ी सेक्स chromosome होता है जो कि मेल के अंदर एक्स वाई के रूप में और फीमेल के अंदर एक्स एक्स रूप में। अब ये जो <clears throat> सात ग्रुप है ये लंबाई के घटते क्रम में है। सबसे लंबे जो गुणसूत्र होंगे उनको एक ग्रुप में रखा है और सबसे छोटे जो chromosome है इनको लास्ट जी ग्रुप में रखा है। इन साइज का कंपैरिजन आप देख लो, ए ग्रुप में बड़े लार्ज chromosome, बी में लार्ज chromosome, सी में मीडियम chromosome, डी में मीडियम, ई में स्मॉल मीडियम, एफ में स्मॉल और जी में वेरी स्मॉल। और इनमें सेंट्रोमियर की जो पोजीशन है, सेंट्रोमियर के आधार पर ए ग्रुप के chromosome मेटासेंट्रिक है, बी और सी के सब मेटासेंट्रिक है, डी के टीलोसेंट्रिक है, ई के मेटासेंट्रिक या सब मेटासेंट्रिक है, एफ के मेटासेंट्रिक है, जी के टीलोसेंट्रिक है। इस आधार पर हम देखते हैं कि मनुष्यों में एक्रोसेंट्रिक प्रकार के chromosome जो है वो नहीं पाए जाते हैं। अ, केवल <clears throat> तीन वैरायटी यहाँ पर देखने को मिल रही है, मेटासेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक और टीलोसेंट्रिक। अब इन chromosome की संख्या में कमी अथवा वृद्धि से syndrome जो होते हैं डेवलप होते हैं। इनको डिजीज नहीं बोलेंगे, syndrome के नाम से इनको जाना जाएगा। अब क्वेश्चन है कि syndrome की डेफिनेशंस क्या होगी, syndrome का नोमेनक्लेचर कैसे किया जाता है। तो इसका थोड़ा जो फंडामेंटल एस्पेक्ट है वो मैं आपसे शेयर करूंगा। A syndrome is a set of medical sign and symptoms which are correlated with each other and often associated with a particular disease or disorder. तो syndrome वैसे देखें तो कोई एक बीमारी नहीं है, syndrome है वो कई डिजीज का, कई करेक्टर्स का एक कलेक्टिव फॉर्म है। जैसे एचआईवी से एड्स हो जाता है। अब एड्स का पूरा नाम देखते हो, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी syndrome. अब एड्स का जो रोगी होगा इसमें कोई एक लक्षण नहीं है, है उसमें आ, कम से कम पचास तरह के लक्षण उसके अंदर पाए जाते हैं। एड्स के पेशेंट में न्यूमोनिया भी देखने को मिलेगा, उसके अंदर कफ भी देखने को मिलेगा, उसके अंदर डिजेंट्री देखने को मिलेगी, वेट लॉस देखने को मिलेगा, आ, कैंसर उसके अंदर देखने को मिलेगा, इम्यून सिस्टम उसका कमजोर हो जाता है। तो पचासों करेक्टर्स का जब एक जो सामूहिक कलेक्टिव जो ग्रुप जो बन जाता है उसको syndrome का नाम दिया जाता है। तो syndrome is not a single disease, it is a collection of various features और वेरियस डिजीज symptoms. अब इनके नोमेनक्लेचर कैसे करेंगे, इनका नामकरण कैसे करेंगे, तो इसके पीछे वैसे तो कोई आ, कोई फॉर्मूला नहीं है, कोई इसके पीछे पर्टिकुलर रूल्स या नोमेनक्लेचर नहीं है। There is no common convention for naming of newly identified syndrome. In the past, syndrome are often named after the physician or scientist who identified and described the condition in an initial publication, and these are referred as eponymous syndrome.
तो प्रारंभ में क्या था कि जिस साइंटिस्ट ने जिस syndrome की खोज की है उस वैज्ञानिक के सम्मान में उसके नाम पे उस syndrome का नाम दिए दिया जाता था। कई बार विशेष जो सिटी है, कस्बे है, उनके अंदर कोई syndrome डिटेक्ट हुआ तो उसके नाम पे इनका नोमेनक्लेचर किया जाता था। जैसे कुछ एग्जांपल जैसे मैं यहाँ शेयर करूँगा, जैसे स्टॉकहोम syndrome. अब स्टॉकहोम है जो ये एक सिटी है यूएसए के अंदर, और स्टॉकहोम की सिटी के आधार पर इसका नाम दे दिया स्टॉकहोम syndrome. डाउन syndrome जैसे, अब डाउन syndrome इसके जो खोज करता है साइंटिस्ट हैं, उन साइंटिस्ट के सम्मान में इसका नाम दे दिया। चार्ज syndrome, चार्ज syndrome है एक सोसाइटी एसोसिएशन है, उसकी बेसिस पे इसका नाम दिया है, on the basis of charge association. और मनुष्य में हजारों प्रकार के syndrome है, है, जिसके अंदर जैसे डाउन syndrome है, क्लीनेफेल्टर syndrome है, टर्नर syndrome है, एडवर्ड syndrome है, पटेव syndrome है, हिगाशी syndrome है, सैनफिलिपो syndrome है, वॉलमैन syndrome है, मियामी syndrome है। तो सैकड़ों तरह के syndrome. अब ये जितने भी syndrome हैं इनके लिए पर्टिकुलर genes जो होते हैं वो उत्तरदायी होते हैं, पर्टिकुलर chromosome जो होते हैं वो उत्तरदायी होते हैं। तो chromosome की संख्या में कमी बेशी होती रहती है, जीन की संख्या में कमी वृद्धि होती रहती है, और उसी के अकॉर्डिंग ये जो परिणाम है ये अपने को देखने को मिलते हैं। तो अपने कोर्स में हिसाब से, अब चूंकि ये टॉपिक अंडर ग्रेजुएट कोर्स में भी है और M.SC में भी है, लेकिन B.SC में पांच एग्जाम्पल आपके कोर्स में है और M.SC में तो हर chromosome का डिसऑर्डर है वो इंक्लूड है, और इनका विस्तृत विवरण है वो इंटरनेट पे आजकल अवेलेबल है। हाँ, next is types of syndrome. हाँ, अभी जैसे मैंने बताया कि syndrome जो होते हैं वो कायिक गुणसूत्रों के कारण भी हो सकते हैं, ऑटोसोमल। ये सेक्स chromosome के कारण भी हो सकते हैं, एलीलोसोमल। सोमेटिक chromosome के तीन एग्जाम्पल आपके कोर्स में है, इनकी मैं आपसे यहाँ चर्चा करूंगा। Down syndrome, Patau syndrome, Edward syndrome और सेक्स chromosome से रिलेटेड टर्नर syndrome और Klinefelter syndrome. First is Down syndrome. अब डाउन syndrome का जो व्यक्ति होगा उसके अंदर टोटल 47 chromosomes होते हैं, लेकिन इस व्यक्ति में सोमेटिक chromosome 45 होते हैं, 45, और सेक्स chromosome एक जोड़ी होता ही है, मेल है तो एक्स वाई, फीमेल है तो एक्स एक्स। अब इस व्यक्ति में एक्स्ट्रा जो chromosome है वो 21वें नंबर का होता है।
तो डाउन syndrome को लिखने का जो तरीका है वो ये रहेगा 45 प्लस एक्स वाई या 45 प्लस एक्स एक्स और ब्रैकेट में 21। 21 से अपने को आइडिया लग जाते है कि, आ, इस व्यक्ति में 21वें नंबर के जो गुणसूत्र हैं उनकी संख्या 3 है। और जब एक पर्टिकुलर संख्या के chromosome जब 3 हो कोशिकाओं में तो ये घटना ट्राइसोमी के नाम से जानी जाती है। तो Down syndrome is a type of trisomy और twenty first number of chromosome. इस व्यक्ति में 21वें गुणसूत्र की संख्या 3 होती है। पहले इस syndrome को मंगोलिज्म के नाम से जाना जाता था या मंगोलियन इडियोसी के नाम से जाना जाता था, क्योंकि ये जो पेशेंट थे उनका जो हेड है, सिर है, वो ऐसा लगता था जैसे कोई, अ, मंगोल प्रदेश के कोई व्यक्ति हो जैसे। सबसे पहले सेंगविन ने इस syndrome का डिस्क्रिप्शन किया था 1844 में, और इसके पश्चात लैंगडॉन डाउन ने 1866 में इसके क्लिनिकल लक्षणों का डिस्क्रिप्शन किया था, और लैंगडॉन डाउन के सम्मान में, अ, इस syndrome का नाम डाउन syndrome रखा है। अ, ये, अ, पिक्चर जो आप देख रहे हो ये, अ, लैंगडॉन डाउन, अ, साइंटिस्ट की है। हाँ, अब ये syndrome कैसे बनेगा? हाँ, इसका मेन कारण मैंने आपको बताया कि एबनॉर्मल गैमेट जो बनते हैं वो नॉन डिसजंक्शन के कारण बनते हैं, या क्रॉसिंग ओवर में कोई डिस्टर्बेंस हो जाए उसके दौरान ए, <clears throat> समान प्रकार के असामान्य प्रकार के, अ, युग्मकों का निर्माण होता है। तो डाउन syndrome के उत्पन्न होने की जो परिघटना है उसके, अ, ये कुछ रीजन हो सकते हैं, जैसे 22 प्लस एक्स या 22 प्लस वाई शुक्राणु का फर्टिलाइजेशन 23 प्लस एक्स ओवम के साथ हो जाए, या 23 प्लस एक्स या 23 प्लस वाई शुक्राणु का फर्टिलाइजेशन 22 प्लस एक्स ओवम से हो जाए, और इसके फर्टिलाइजेशन कारण जो जाइगोट बनेगा उस जाइगोट का कॉम्बिनेशन हो जाएगा 45 प्लस एक्स एक्स या 45 प्लस एक्स वाई। और इस तरह के जो गैमेट्स बनते हैं ये प्राइमरी नॉन डिसजंक्शन के कारण बनते हैं। नॉन डिसजंक्शन में क्या होता है, कई बार होमोलोगस chromosome की पेयरिंग तो हो गई, लेकिन सेल डिवीजन के दौरान ये chromosome सेपरेट नहीं होते हैं, अपोजिट पोल की तरफ मूवमेंट नहीं करते हैं, और सेपरेट नहीं होते तो रिजल्ट क्या होगा, दोनों गुणसूत्र एक साथ एक ही पोल की तरफ चले जाते हैं। अब जिस पोल की तरफ ये चले गए उस पोल की तरफ से बनने वाला जो गैमेट होगा उसके अंदर इस गुणसूत्र की संख्या ज़्यादा होती है। तो एन प्लस वन प्रकार के गैमेट का यहाँ पर प्रोडक्शन होता है, एन माइनस वन प्रकार के गैमेट का यहाँ पर प्रोडक्शन होता है। अभी syndrome के लक्षण क्या होंगे? हाँ, इस syndrome से ग्रस्त बच्चों की हाइट 4 फीट होती है।
आंखों के निकट एपिकैंथल फोल्ड पाया जाता है। इस फिगर में आप देख रहे हो आंखें, आंखों ये का ये जो फिगर है, यदि इस तरह की कोई सिमिलर एक गड्ढा हो, इस तरह की आ, कोई आपको कॉन्वेक्सिटी टाइप की जो इस तरह का फोल्ड दिखाई दे, इसको एपिकैंथल फोल्ड के नाम से जाना जाता है। क्रेनियम चौड़ा होता है और छोटा होता है। नॉस्ट्रिल्स बड़े आकार के होते हैं। जीभ बड़ी होती है और खुरदरी होती है, वेवी टाइप की। हाथों में सीमेन रेखा पाई जाती है। सीमेन रेखा क्या होगा, ये जैसे एक बच्चे का हाथ है और इस हाथ में आप देख रहे हो एकदम आर पार एकदम सीधी लाइन है, ऐसा लग रहा है जैसे कोई चाकू से कोई चीरा लगा के जैसे ये रेखा बना दी हो। <clears throat> तो हाथों में यदि इस तरह की यदि रेखा है तो इसको सीमेन क्रीज के नाम से जाना जाता है। आ, ये मेरा हाथ जैसे आप देख रहे हो, हाँ, अब मेरे हाथ में सीमेन क्रीज नहीं है, लेकिन यदि किसी व्यक्ति के हाथों में आपको इस तरह की हॉरिजॉन्टल रेखा दिखाई दे और ऐसा लगे कि हथेली है वो आधी आधी डिवाइड हो गई है, तो इस तरह की जो रेखा होती है इसको सीमियन क्रीज के नाम से जाना जाता है। हाँ, इसके अलावा इनकी जो लिटिल फिंगर जो होती है, चिटली अंगुली जिसको बोलते हैं, ये वाली, इस चिटली अंगुली के अंदर अभी तो तीन डिजिट है, थ्री डिजिट है इसके अंदर और दो ये धारियां हैं। <clears throat> यदि लिटिल फिंगर में एक ही क्रॉस क्रीज हो, जैसे इस बच्चे की आप देख रहे हो लिटिल फिंगर, इसके अंदर एक ही क्रीज है, बाकी उंगलियों के अंदर दो दो क्रीज है, तो लिटिल फिंगर में यदि एक ही क्रीज दिखाई दे, इसका मतलब इस व्यक्ति में डाउन syndrome है। इनके कान की जो पिन्ना होती है वो विकृत प्रकार की होती है। इनके जो एडी के जो जॉइंट है वो ढीले होते हैं। जैसे इस चित्र में आप देख रहे हो, इस बच्चे के एडी के जॉइंट आप देख रहे हो कैसे है, ऐसे बैंड बैंड है, मतलब टांगों का जो इनर साइड है वो थोड़ा बैंड है। और इस तरह के बच्चे जब जूते पहनते हैं तो तीन चार महीने में उनके जूते जो होते हैं वो एक साइड से घस जाते हैं, क्योंकि बॉडी का जो प्रेशर पड़ता है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो पड़ती है वो थोड़ी यहाँ पर शिफ्ट हो गई है। तो एंकल जॉइंट जो होते हैं वो इन बच्चों के अंदर लूज होते हैं। हार्ट में जन्मजात विकृतियां पाई जाती है। श्वसन तंत्र में संक्रमण की संभावना ज्यादा रहती है। रिप्रोडक्टिव ऑर्गन विकसित नहीं होते हैं। ये बच्चे मानसिक रूप से मंद होते हैं। इनका मुंह हमेशा खुला रहता है, लेकिन इनको ट्रेनिंग देके किसी भी एक्टिविटी में इनको दक्ष कर सकते हैं। इन बच्चों को पेंटिंग बनाने सिखा सकते हैं, साइकिल चलाने सिखा सकते हैं, हारमोनियम बजाना सिखा सकते हैं, खाना बनाना सिखा सकते हैं। तो किसी भी स्किल एक्टिविटी में इसको आप ट्रेंड कर सकते हो। ये कुछ <clears throat> फिगर मैंने शेयर किया, जैसे ये इसकी जीभ देख रहे हो आप, जीभ इनकी खुरदरी होती है। ये बच्चा है जैसे इसका माउथ जैसे हमेशा खुला ही रहता है, और ये बच्चे दिखने बहुत सुंदर होते हैं डाउन syndrome के।
यहाँ पर ये बच्चा है, जैसे इसकी मदर इसको जैसे पेंटिंग सिखा रही है, ड्राइंग सिखा रही है, तो स्किल एक्टिविटी में इसको आप ट्रेंड कर सकते हो। अब इन बच्चों के जन्म की जो संभावना है एक हज़ार बच्चों में सात पॉइंट तीन, यानी एक हज़ार डिलीवरी में सेवन पॉइंट थ्री बच्चों के अंदर डाउन syndrome होने की संभावनाएं पाई जाती है। इनकी जीवन अवधि सोलह पॉइंट दो ईयर्स तक होती है। कुछ रेयर केस में इनकी आयु बीस साल इक्कीस साल तक भी हो सकती है यदि ट्रांसलोकेशन टाइप का syndrome हो। ट्रांसलोकेशन टाइप syndrome में क्या होगा, chromosome तो छियालीस होते हैं, लेकिन एक chromosome के कुछ जीन शिफ्ट होकर दूसरे गुणसूत्र पे चले जाते हैं। तो ट्रांसलोकेशन syndrome में मनुष्य की जो आयु होती है वो जनरली पच्चीस साल तीस साल तक देखी गई है। इसका एक एग्जांपल है जैसे रॉबर्टसन ट्रांसलोकेशन। रॉबर्टसन ट्रांसलोकेशन में क्या होगा, इक्कीसवें नंबर के जो गुणसूत्र हैं इसके कुछ जीन ट्रांसलोकेट होकर चौदह नंबर के गुणसूत्र पर स्थानांतरित हो जाते हैं। अब इस शिफ्टिंग के कारण इस मनुष्य में गुणसूत्र तो छियालीस ही है, लेकिन फिर भी इसमें डाउन syndrome के जो लक्षण है वो प्रकट हो जाते हैं। और एबनॉर्मल गैमेट जो है वो मेल में बनेंगे या फीमेल में बनेंगे, ये भी एक कॉमन क्वेश्चन हो सकता है। तो असामान्य जो युग्मक होते हैं वो महिलाओं में ज़्यादा बनते हैं। उसका मेन रीजन क्या है कि लेडीज में जब ओजेनेसिस होता है तो इनके ओजेनेसिस की प्रक्रिया एक बार स्टॉप हो जाती है और ये स्टॉपेज तीस साल चालीस साल तक चलता रहता है, क्योंकि फीमेल में ओवुलेशन की जो लाइफ साइकिल है वो मिनार्क से मीनोपॉज तक चलती है। अब जो सेल बीस बीस पच्चीस पच्चीस साल तक उसका सेल डिवीजन यदि अरेस्ट रहेगा तो उसका साइटोप्लाज्म जो होता है वो पुराना होता जाता है। और आजकल ये कंसेप्ट चलता है, एक नया चैप्टर सिलेबस में है, न्यूक्लियो साइटोप्लाज्मिक इंटरेक्शन, यानी केंद्रक के चारों ओर का कोशिका द्रव्य कैसा है वो उसकी जिनकी कार्य प्रणाली को प्रभावित करता है। इसलिए अर्ली एज में जो बच्चे होंगे वो बच्चे हेल्दी होंगे, और लेट एज के अंदर अब मान लीजिए पचास साल की महिला है, पचपन साल की महिला है और उनके यदि कोई बच्चा डेवलप होता है तो उस बच्चे में syndrome के होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा होती है। ये एक ग्राफ में आप जैसे देख रहे हो, इधर जैसे एज जो जो बढ़ रही है syndrome के होने की प्रतिशतता है वो बढ़ रही है। तो ये मैटरनल एज और syndrome की परसेंटेज, उसका ग्राफ जो होगा ये इस तरह का जैसे आता है। इसके बाद में second syndrome Patau syndrome. Patau syndrome में भी chromosome की संख्या सैंतालीस होती है, लेकिन जो अतिरिक्त गुणसूत्र जो यहाँ पर आ रहा है वो तेरह नंबर का है, और इसको लिखने का जो तरीका होगा वो है 45 प्लस एक्स वाई या 45 प्लस एक्स एक्स और ब्रैकेट में तेरह।
ये भी एक ट्राइसोमी का एग्जाम्पल है जो तेरह नंबर के गुणसूत्र के कारण होता है। इस व्यक्ति में तेरह नंबर के जो गुणसूत्र हैं उनकी संख्या तीन होती है और इस syndrome की खोज के पटेव ने 1960 में की थी और इसके सम्मान में इस syndrome का नाम पटेव syndrome रखा है। इस कैरियोटाइप में आप देख रहे हो तेरह नंबर के जो गुणसूत्र हैं इनकी संख्या तीन है, बाकी chromosome की संख्या एक एक है, एक एक जोड़ी है। इस syndrome का निर्माण कैसे होगा? 22 प्लस एक्स अथवा 22 प्लस वाई शुक्राणु का जब फर्टिलाइजेशन 23 प्लस एक्स ओवम के साथ हो जाए या 23 प्लस एक्स अथवा 23 प्लस वाई स्पर्म का फर्टिलाइजेशन 22 प्लस एक्स ओवम के साथ हो जाए और फर्टिलाइजेशन के फलस्वरूप जाइगोट का जेनिक कॉम्बिनेशन हो जाएगा 45 प्लस एक्स एक्स या 45 प्लस एक्स वाई और ये जो गैमेट बनते हैं ये नॉन डिसजंक्शन के कारण डेवलप होता है। इस syndrome के मुख्य लक्षण क्या होंगे? इनका मस्तिष्क छोटा होता है, ये मानसिक रूप से मंद होते हैं, जन्म से बहरे होते हैं, ऊपरी होठ कटा हुआ होता है, अंगुलियां पांच से ज्यादा होती है, हृदय में इनबॉर्न मालफॉर्मेशंस पाई जाती है, जन्मजात विकृतियां। और इस syndrome के होने की जो संभावना है वो एक बटे बीस हजार, यानी बीस हजार बच्चों में एक बच्चे में इस syndrome के होने की संभावना है वो रहती है। ये फिगर जैसे आप देख रहे हो, इसमें ऊपरी होठ है कटा हुआ है। इसी तरह इस बच्चे की टांगों में आप देख रहे हो पांच की बजाय छह अंगुलियां हैं, तो अंगुलियों की संख्या है वो पांच से ज्यादा होती है। Next is Edward syndrome. Edward syndrome को इस प्रकार लिख सकते हैं 45 प्लस एक्स वाई या 45 प्लस एक्स एक्स और ब्रैकेट में अठारह, यानी इस syndrome से ग्रस्त मनुष्य में अठारह नंबर के गुणसूत्रों की संख्या तीन होती है। It is a trisomy of 18 number of chromosome. In this person number of 18 chromosomes are 3 और इसकी खोज जे एफ एडवर्ड ने की थी, इसलिए इन वैज्ञानिक के सम्मान में इसका नाम एडवर्ड syndrome रखा है। इसकी संभावना एक बटे आठ हजार रहती है, यानी आठ हजार बच्चों के अंदर आठ हजार डिलीवरी में एक बच्चे में इस syndrome के उत्पन्न होने की पॉसिबिलिटी रहती है। और अधिकांश जो बेबी होती है वो जन्म के तीन महीने पश्चात उनकी मृत्यु हो जाती है। हालांकि आजकल कुछ सर्वाइवल केस हैं वो भी रिपोर्ट हुए हैं, उनकी फोटो मैं इस पीपीटी में आपसे शेयर करूंगा।
हाँ, इस syndrome का निर्माण का तरीका वही रहेगा, बाईस प्लस एक्स या बाईस प्लस वाई शुक्राणु का फर्टिलाइजेशन जब ट्वेंटी थ्री प्लस एक्स ओवम से हो जाए, या ट्वेंटी थ्री प्लस एक्स या ट्वेंटी थ्री प्लस वाई शुक्राणु का फर्टिलाइजेशन ट्वेंटी टू प्लस एक्स ओवम से हो जाए, और जो जाइगोट बनेगा उसका कॉम्बिनेशन हो जाएगा फोर्टी फाइव प्लस एक्स एक्स या फोर्टी फाइव प्लस एक्स वाई, और ये प्राइमरी नॉन डिसजंक्शन के कारण होता है। इस कैरियोटाइप में आप देख रहे हो अठारह नंबर के जो chromosomes हैं इनकी संख्या तीन है, इसलिए ये ट्राइसोमी का एक एग्जाम्पल है। हाँ, इस syndrome के मुख्य लक्षण, हाँ, इनके लगभग सभी अंगों में मालफॉर्मेशंस या विकृतियां पाई जाती हैं। इनके कान छोटे होते हैं, जैसे आप फिगर देख रहे हो इसमें ईयर पिना की जो बनावट है अजीब तरह की है। ईयर पिना छोटे आकार का है, मालफॉर्मेशंस हैं। नाक जो होते हैं वो ईल फिन के समान होते हैं। ईल एक मछली होती है, एक्वेटिक फिश है जो सांप की जैसी होती है, और इसकी पूंछ का जो फिन होता है, कॉडल फिन, वो चपटा होता है। तो इस फिगर में आप देख रहे हो ये नाक की जो बनावट है नोज की, ये ईल फिन के जैसी है। किडनी जो होती है वो घोड़े के नाल के समान हो जाती है। स्टर्नम छोटा होता है। इस बच्चे में देख रहे हो चेस्ट जो है छोटा है, चपटा है। मानसिक रूप से ये मंद होते हैं, मेंटली रिटार्डेड है। इनके हाथ जो है वो क्लेंच प्रकार के होते हैं। ये फिगर आप देख रहे हो, इसके अंदर हथेली है वो तो बड़ी है, लेकिन अंगुलियां बहुत छोटी है। अब मेरा हाथ जैसे आप देख रहे हो तो आ, मेरे हाथ की अंगुलियों की लंबाई और हथेली के लिए लंबाई है वो प्रपोर्शन रेशो में है, लेकिन इनके अंदर हैंड जो होगा वो क्लेंच टाइप का होता है। क्रॉस लेग पाए जाते हैं। क्रॉस लेग से मतलब ये बच्चे जब आ, बैठे होते हैं, आराम होते हैं, तो इनके जो टांगे हैं वो भीतर की तरफ बेंट हुई जैसे दिखाई देगी। जैसे इस फिगर में आप देख रहे हो ये cross leg cross leg situation है। जन्म के समय इनका वजन कम होता है। अंगुलियों के नाखून जो होते हैं वो अंडर डेवलप्ड होते हैं। जैसे इस फिगर में देख रहे हो आप, अंगुलियों के अंदर अंगुलियां तो बन गई, लेकिन नाखून जैसे मैं बहुत ही छोटे हैं, लगभग एब्सेंट से हैं। और अनडिसेंडेड टेस्टिकल्स, टेस्टिकल जो होते हैं वो उदर भित्ति के बाहर विस्थापित नहीं होते हैं, उदर में ही रह जाते हैं। तो एक प्रकार से क्रिप्टोर्किज्म टाइप की जो घटना है वो इस बच्चों के अंदर देखने को मिलेगी। नेक्स्ट इज टर्नर syndrome. ये पहले जो तीन एग्जाम्पल थे ये सोमेटिक chromosomes के कारण थे। अब दो एग्जाम्पल जो मैं शेयर करूंगा वो सेक्स chromosome के कारण है। और टर्नर syndrome के जो व्यक्ति होते हैं इनमें गुणसूत्रों की संख्या 45 होती है। इनमें सेक्स chromosome सोमेटिक chromosome तो चौवालीस होते हैं, लेकिन सेक्स chromosome इसमें एक ही होता है। एक एक्स chromosome इनके अंदर डिलीट हो जाता है, रिग्रेस हो जाता है, डिसइंटीग्रेट हो जाता है, डैमेज हो जाता है। तो इनकी कॉम्बिनेशन 44 प्लस एक्स जीरो या 44 प्लस वाई जीरो, ये वाई जीरो सिचुएशन भी कई बार रेयर केस में बन जाती है। तो 44 प्लस एक्स जीरो यदि सिचुएशन है तो इसको फीमेल टर्नर के नाम से भी इसको अपन पुकार सकते हैं, और 44 प्लस वाई जीरो यदि सिचुएशन हो तो इसको मेल टर्नर के नाम से जाना जा सकता है। और ये जो एग्जाम्पल है ये मोनोसोमी का एग्जाम्पल है। मोनोसोमी, मोनोसोमी में क्या होगा, टू एन माइनस वन इसका सिंबल होता है, यानी द्विगुणित व्यक्ति में एक गुणसूत्र कम। इसकी प्रोबेबिलिटी एक बट्टे पच्चीस सौ, यानी ढाई हजार बच्चों में एक बच्चे में टर्नर syndrome के होने की संभावना रहती है। और 90% केस में इस तरह के जो एम्ब्रियो होते हैं उनका अबॉर्शन हो जाता है, फीटस का प्रॉपर development नहीं हो पाता है। और सबसे पहले फोर्ड और उनके साथियों ने पाया कि ये जो व्यक्ति होते हैं इनके अंदर एक्स chromosome एब्सेंट होता है, और हाँ, इसका फॉर्मेशन का जो तरीका रहेगा, फॉर्मेशन का तरीका ट्वेंटी टू प्लस एक्स शुक्राणु का फर्टिलाइजेशन बाईस प्लस जीरो ओवम के साथ हो जाए, या बाईस प्लस जीरो स्पर्म का fertilisation twenty two plus X ovum के साथ हो जाए। कई बार मेल और फीमेल गैमेट नॉर्मल होते हैं, जाइगोट का जीनोटाइप भी 44 प्लस एक्स एक्स होता है, लेकिन इन दोनों एक्स chromosome में एक एक्स chromosome किसी भी कारण से विघटित हो जाता है, नष्ट हो जाता है, तो 44 प्लस डबल एक्स सिचुएशन जो होती है वो 44 प्लस एक्स में कन्वर्ट हो जाती है। इसी तरह 44 प्लस एक्स वाई जाइगोट हो और उसके अंदर वाई chromosome है वो डिग्रेड हो जाए तो ये जाइगोट 44 प्लस एक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी प्रकार 44 प्लस एक्स वाई सिचुएशन में यदि एक एक्स chromosome डैमेज हो जाए तो ये 44 प्लस वाई के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। तो ये इनकी पॉसिबिलिटी रहती है। ये जैसे कैरियोटाइप दिखाया है 44 प्लस एक्स जीरो सिचुएशन का। इस बच्चे में देख रहे हो केवल एक एक्स chromosome है, दूसरा एक्स chromosome इसके अंदर, इसके अंदर दिखाई नहीं दे रहा है। हाँ, इनके जो सिम्टम्स जो होंगे, हाँ, इनकी हाइट छोटी होती है। हाँ, अडल्ट में टेस्टिस या तो अनुपस्थित होता है या रिग्रेस हो जाता है। हाँ, द्वितीयक लैंगिक लक्षण इनमें प्रकट नहीं होते हैं और ये जन्म से स्टेराइल होते हैं।
इनकी ओवरी में कनेक्टिव टिश्यूज के अवशेष जो होते हैं ये पाए जाते हैं। ये जैसे एक अडल्ट का है, हालांकि इन बच्चों में सर्वाइवल रेट बहुत कम होती है, लेकिन फिर भी कुछ रेयर केस में बच्चे सर्वाइव करते हैं और पंद्रह बीस साल तक बाद में उनकी डेथ हो जाती है। तो ये कि सर्वाइवल <clears throat> बेबी का जैसे रियल पिक्चर है। हाँ, <clears throat> इनके कान जो होते हैं छोटे होते हैं, ईयर स्मॉल। चेस्ट जो होता है चपटा होता है प्लेस्टोन के समान है। अब ये जैसे फीमेल है, गर्ल्स है और इसकी आयु है लगभग पंद्रह साल, लेकिन, लेकिन इनके ब्रेस्ट डेवलपमेंट नहीं हुआ है, चेस्ट जो है इनके छोटे हैं, मेमोरी ग्लैंड्स विकसित नहीं होती है। इनकी उपकला कोशिकाएं एक्स नेगेटिव होती है, क्योंकि एक एक्स chromosome यहाँ पर डिग्रेड हो गया है, इसलिए epithelial cells are X negative. और due to one chromosome they show female features. एक एक्स chromosome होने के कारण इनमें लड़कियों के जो लक्षण होते हैं, फीमेल के जो लक्षण हैं, वो उसके प्रकट होते हैं। लेकिन दूसरा एक्स गुणसूत्र नहीं होने के कारण इसके अंदर ओवेरी के डेवलपमेंट नहीं होता है। तो फीमेल में जो दो एक्स chromosome हैं उनमें एक एक्स chromosome ओवेरी के डेवलपमेंट से रिलेटेड है और एक एक्स chromosome जो होता है वो सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर के डेवलपमेंट से संबंधित होता है। हाँ, कई बार कुछ जाइगोट जो होते हैं, कुछ जाइगोट की कॉम्बिनेशन चवालीस प्लस एक्स एक्स या चवालीस प्लस एक्स वाई टाइप की होती है, लेकिन कई बार एक्स chromosome जो होता है वो डैमेज हो जाता है और जो जाइगोट चवालीस प्लस एक्स वाई टाइप का था वो जाइगोट चवालीस प्लस वाई जीरो में कन्वर्ट हो जाता है। और चवालीस प्लस वाई जीरो सिचुएशन जो होती है इसको मेल टर्नर के नाम से आ, जाना जाता है। इनके अंदर टेस्टिस जो होते हैं वो कम विकसित होते हैं, ये स्टेराइल होते हैं, द्वितीयक लैंगिक लक्षण इनके अंदर बहुत कम होते हैं और इनके टांगों की जो बनावट है विशेषकर एडी की, वो अजीब तरह की होती है। इस फिगर में आप टांगे देख रहे हो, एक टर्नर syndrome के <clears throat> बच्चे की टांगे हैं। ये मेल टर्नर का बच्चा है जो सर्वाइव कर रहा है और इसका फेशियल फीचर आप देख रहे हो अजीब तरह का ही है। तो फेशियल फीचर देख के अपन आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि इस बच्चे में कौन सा syndrome है। और लास्ट फिर है क्लीनेफेल्टर syndrome. क्लीनेफेल्टर syndrome के जो बच्चे होंगे इनमें गुणसूत्रों की संख्या सैंतालीस होती है, लेकिन यहाँ पर कई गुणसूत्र तो चवालीस होंगे, सेक्स chromosome एक ज़्यादा होता है, एक भी ज़्यादा हो सकते हैं, दो भी ज़्यादा हो सकते हैं। और क्लीनेफेल्टर syndrome के जो पर्सन्स होंगे उनमें गुणसूत्र की संख्या सैंतालीस भी हो सकती है, अड़तालीस भी हो सकती है, उनचास भी हो सकती है, पचास भी हो सकती है। वो डिपेंड करता है इनका कॉम्बिनेशन कैसा है।
तो ये भी एक ट्राइसोमी है, लेकिन ये सेक्स chromosome की ट्राइसोमी है। और जो मोस्ट पॉपुलर जो एग्जांपल है उसका जीनोटाइप होता है 44 प्लस डबल एक्स वाई। अब इसके अंदर डबल एक्स होने के कारण इसमें फीमेल के फीचर्स भी देखने को मिलेंगे, एक्स वाई कॉम्बिनेशन होने के कारण इसमें नर के लक्षण है वो भी देखने को मिलेंगे। इनकी प्रोबेबिलिटी एक बट्टे पाँच सौ, यानी पाँच सौ बच्चों में, पाँच सौ डिलीवरी में एक बच्चे में क्लिनेफेल्टर के लक्षण पाई जाने की संभावनाएं पाई जाती है। इसका निर्माण कैसे होगा? 22 प्लस वाई शुक्राणु का फर्टिलाइजेशन यदि 22 प्लस एक्स एक्स ओवम के साथ हो जाए, या 22 प्लस एक्स वाई स्पर्म का फर्टिलाइजेशन 22 प्लस एक्स ओवम के साथ हो जाए। और विशेषकर महिलाओं में ओजेनेसिस जो होता है वो अबनॉर्मल होता है, पर्टिकुलर लेट एज में, कि आफ्टर 40 ईयर्स chromosome के अंदर एबनॉर्मलिटी जो होती है वो स्टार्ट हो जाती है, सेल डिवीजन जो होता है वो डिसऑर्गेनाइज होना स्टार्ट हो जाता है। तो ओल्ड एज के अंदर जो ओवम बनेंगे उन ओवम में इस तरह का एबनॉर्मल कॉम्बिनेशन है वो देखने को मिलता है। और कई बार इस प्रकार के संयोजन भी देखने को मिले जिसमें 44 plus double X double Y, 44 plus triple X Y, 44 plus tetra X three triple X double Y, 44 plus triple X double Y, 44 plus tetra X double Y, 44 plus X double Y. ये सभी जो एग्जाम्पल है ये क्लिनेफेल्टर के हैं, लेकिन ये बहुत ही रेयर केस में बनते हैं, लेकिन फिर भी दुनिया बहुत बड़ी है और कहीं न कहीं इस तरह की अबनॉर्मल कॉम्बिनेशन है वो देखने को मिलती है। ये कैरियोटाइप आप देख रहे हो और इस कैरियोटाइप के अंदर ये जो आप देख रहे हो डबल एक्स वाई सिचुएशन है, इसके अंदर दो एक्स chromosome है और एक वाई chromosome है। हाँ, इनके जो लक्षण जो होंगे, टेस्टिस छोटे होते हैं, ब्रेस्ट एनलार्ज हो जाते हैं, सेकेंडरी फीचर्स फीमेल के समान होते हैं, शरीर पे बालों का जो प्रतिरूप होता है वो लड़कियों के समान होता है, प्रोस्टेट ग्लैंड स्मॉल होती है, बॉडी में वसा का डिपोजिशन विशेषकर हिप में और चेस्ट में लेडीज के समान होता है, नर जो होते हैं वो स्टेराइल होते हैं, इनके ब्लड में एंड्रोजन का लेवल जो है वो बहुत कम होता है। अब ये जो आप फिगर देख रहे हो ये लड़के का फिगर है, लेकिन इसके अंदर ब्रेस्ट का जैसे डेवलपमेंट स्टार्ट हो गया और दूर से देखे तो ऐसा लगता है जैसे कोई फीमेल है, लड़की है, लेकिन एक्चुअल में लड़की नहीं है, लड़का है। मानसिक रूप से ये मंद होते हैं। कुछ पेशेंट्स में बारबॉडी जो डिटेक्ट होती है और बारबॉडी की संख्या एक से ज़्यादा होती है। इस फिगर में आप देख रहे हो गायनेकोमेस्टिया। अब ये मनुष्य है, नर है, लेकिन इसमें ब्रेस्ट डेवलपमेंट हो जाता है, इसको गायनेकोमेस्टिया के नाम से जाना जाता है।
इसके पश्चात पी ए जैकब ने स्कॉटलैंड के पीनल इंस्टीट्यूट में सात ऐसे रोगियों का पता लगाया जिसका जीनोटाइप 44 प्लस एक्स डबल वाई था और इन सभी व्यक्तियों की जो हाइट थी वो छः फीट से ज़्यादा थी, असामाजिक प्रकार के थे, आपराधिक प्रवृत्ति के थे। और क्रिमिनोलॉजी में जो डिप्लोमा होता है, स्टडी होती है, वो स्कॉटलैंड की दुनिया में सबसे बेस्ट है। जितने भी अपराध के केस हों जो सुलझाए नहीं जा सकते, उनको स्कॉटलैंड की पुलिस है वही सुलझाती है। तो स्कॉटलैंड में विशेषकर क्रिमिनोलॉजी में, फॉरेंसिक साइंस में मास्टर डिग्री होती है और पूरी दुनिया के अंदर स्कॉटलैंड की ये जो स्टडी है वो विख्यात है। तो अपराधी प्रवृत्ति के जो लोग हैं, डेफिनेटली उनके जीनोटाइप की बेसिस पे एक रिसर्च हो सकती है कि आ, किस तरह का जीनोटाइप है तो किस तरह के व्यक्ति में लक्षण जो है वो देखने को मिलेंगे। ये कुछ फिगर हैं 44 प्लस एक्स डबल वाई सिचुएशंस में। इसमें बच्चों का सामने से चेहरा है और साइड से चेहरा दिखाया। ये अलग अलग कंट्रीज का जैसे कलेक्शन है। ये बच्चा साइड से दिखाया, ये फ्रंट फेस, तो चवालीस plus X double Y situation. हाँ, ये एक कंपेरेटिव टेबल दिखाई है कि किस तरह का कॉम्बिनेशन हो, किस तरह का syndrome हो, तो उसमें बार बॉडी की संख्या कितनी होगी। जैसे नॉर्मल मेल में एक्स वाई सिचुएशन है, बार बॉडी जीरो। फीमेल के अंदर डबल एक्स सिचुएशन है, बार बॉडी एक। Turner syndrome X zero situation, Barr body zero. Klinefelter में double X Y, Barr body one. Triple X syndrome में थ्री एक्स है, बार बॉडी दो है। ट्रिपल एक्स वाई syndrome में बार बॉडी दो है। टेट्रा एक्स syndrome में बार बॉडी तीन है। टेट्रा एक्स वाई syndrome में बार बॉडी तीन है। और बार बॉडी जो होती है वो मनुष्य की ईडियोसिस से संबंधित है। जितनी ज़्यादा बार बॉडी होगी वो ह्यूमन उतना ही ज़्यादा मूर्ख होता है, उतना ही ज़्यादा इडियट होता है, उसका ही उस आईक्यू उतना ही कम होता है। तो ईडियोसी जो होती है वो बार बॉडी पे डिपेंड करती है और बार बॉडी की संख्या जो जो बढ़ेगी ह्यूमन के अंदर ईडियोसी की घटना है वो बढ़ती जाती है। तो ये पांच syndrome मैंने आपसे शेयर किए हैं, Down syndrome, Patau syndrome, Edward syndrome, Turner syndrome और क्लिनेफेल्टर syndrome. अब एक क्वेश्चन है कि इस syndrome का पता कैसे करें। तो syndrome का जो आइडेंटिफिकेशन है वो कैरियोटाइप के द्वारा हो सकता है और कैरियोटाइप को आजकल लेबोरेटरी में बनाना बहुत ही सिंपल काम है। इसके लिए आपको उस एम्ब्रियो की कोई भी सेल्स चाहिए, तो इसके लिए आजकल एक टेक्निक डेवलप की गई एमनियोसेंटेसिस। एमनियोसेंटेसिस में क्या होता है कि प्रेग्नेंट लेडी जो होती है उसके वम में इंजेक्शंस के द्वारा एमनियोटिक फ्लूइड है वो निकालते हैं।
अब एमनियोटिक फ्लूइड आ गया तो इसके अंदर आ, कुछ कोशिकाएं भी मिलेगी, डेफिनेटली एमनियोटिक सेल्स मिलेगी। इन कोशिकाओं का लेबोरेटरी के अंदर कल्चर करते हैं, इनमें सेल डिवीजन को इंड्यूस करते हैं और जब मेटाफेज स्टेज आती है तो सूक्ष्मदर्शी के ऊपर कैमरा लगा के, आजकल फोटो माइक्रोग्राफी के कैमरे आते हैं, माइक्रोस्कोप आते हैं बहुत ज़बरदस्त, तो उस कैमरे के द्वारा मेटाफेज स्टेज की फोटोग्राफ लिया जाता है। इस फोटोग्राफ को बड़े पेस में डेवलप किया जाता है और फिर सारे गुणसूत्रों को कैंची से काटकर उनको लंबाई के घटते क्रम में अरेंज कर लेते हैं और ये कैरियोटाइप प्राप्त हो जाता है। अब मान लो इस कैरियोटाइप के अंदर सैंतालीस chromosome हैं, इसका मतलब इस बच्चे के अंदर syndrome है वो डेवलप हो रहा है। अब कौन से नंबर का chromosome एक्स्ट्रा है उसकी बेसिस पे साइंटिस्ट जो होते हैं वो डिटेक्ट कर लेते हैं कि इस डेवलपिंग बच्चे में डाउन syndrome डेवलप हो रहा है या एडवर्ड syndrome डेवलप हो रहा है या पटेव syndrome डेवलप हो रहा है। और इस तरह की जब बच्चे के अंदर एबनॉर्मलिटी हो तो उस केस में महिला को कानूनी अधिकार है कि वो अबॉर्शन करवा सकती है, डीएनसी करवा सकती है, एमटीपी का सहारा ले सकती है। अदरवाइज तो अबॉर्शन कराने पर पीसी पीएनडीटी एक्ट के तहत उसमें सजा का प्रावधान है। लेकिन ये महिलाओं को विशेष छूट दे रखी है कि डेवलपिंग एम्ब्रियो यदि विकृत हो या डेवलपिंग एम्ब्रियो के कारण मदर को कोई फैटेलिटी का नुकसान हो, उसके लिए जीवन के लिए कोई हानिकारक स्थिति डेवलप हो, उस केस में वो अबॉर्शन का जो सहारा है वो ले सकती है। तो ये ओवरऑल इस चैप्टर के main main conclusions, main main aspects ये मैंने आपसे शेयर किए हैं। और फिर भी आपके कोई क्वेश्चंस हो, कोई क्वेरी हो तो आप निसंकोच व्हाट्सएप के थ्रू, यूट्यूब चैनल के थ्रू, फेसबुक के थ्रू, पर्सनल विजिट के द्वारा आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं और आपके सभी जो पर्सनस हैं उनका समाधान किया जाएगा। हाँ, इन व्याख्यान को हम सोच रहे हैं यूट्यूब चैनल के द्वारा लाइव टेलीकास्ट भी करें क्लास में पढ़ाते हुए, फेसबुक के द्वारा भी इसको हम लाइव करेंगे। ये हमारी प्लानिंग है क्योंकि अभी कोरोना के क्राइसिस के कारण क्यों ज़्यादातर बच्चे हैं, सेवेंटी परसेंट बच्चे हैं वो गांव के हैं और गांव में स्थिति है कि हर बच्चे के पास एंड्रॉयड फ़ोन नहीं है। फ़ोन है तो वो उनके मदर के हैं, फादर के हैं, गार्जियंस के हैं। तो अभी इस ऑनलाइन एजुकेशन का फ़ायदा मुश्किल से तीस प्रतिशत बच्चों को ही मिल पा रहा है। अब ऐसी स्थिति में स्टडी का कौन सा फॉर्मूला ईजाद किया जाए, ये भी एक सोचने का विषय है। लेकिन हमारे डिपार्टमेंट की तरफ से भरपूर कोशिश की जा रही है और सभी साथियों के द्वारा एक्सलेंट क्वालिटी के वीडियो हैं वो रोज़ाना बनाए जाते हैं और यूट्यूब चैनल पे उनको शेयर किए जाते हैं। और इस कॉलेज के अलावा राजस्थान के और भारत के और जो विद्यार्थी हैं वो भी इन व्याख्यानमाला की श्रृंखलाओं का भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं। तो एक बार मैं पुनः I am highly thankful to you. Have a good day, have a great day. हाँ, Thank you very much.